Welcome all the viewers to this lecture which is question and answer series. आप सभी श्रोताओं का आज के व्याख्यान में स्वागत है। जिस कड़ी में प्रश्नोत्तरी चल रहा है उसी की अगली कड़ी है। ये सीरीज ऑफ Lecture Series है जिसमें एक प्रश्नोत्तरी है, आप सभी जानते हैं। इस बीच में पिछले लेक्चर के बाद कुछ प्रश्न मेरे पास जमा हो गए हैं। आज मैं उन सभी प्रश्नों का एक के बाद एक आंसर देने का कोशिश करूंगा। पहला प्रश्न हम लेते हैं, अंकित आनंद, इन्होंने मौखिक बदलैन के बारे में पूछा है। अंकित आनंद मौखिक आ-, मौखिक बदलैन में और भी इन्होंने बहुत सारा सवाल किया है कि मौखिक बदलैन का प्रूफ कैसे होगा और मौखिक बदलैन का क्या प्रावधान है, मौखिक बदलैन से टाइटल होता है कि नहीं होता, <clears throat> इससे खतियान या नक्शा इसके प्रूफ में दिखाया जा सकता है कि नहीं जा सकता। तो बहुत कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है, हालांकि बहुत इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, फिर भी हम चाहते हैं कि आपको अच्छी तरह से हम समझा दें, आप ध्यान से सुनिएगा। अंकित आनंद जी, आप कहाँ से फ़ोन में लिखे हैं प्रश्न? यूट्यूब वाला सारा प्रश्न है और क्या करते हैं उन्होंने आपने नहीं लिखा है, लेकिन सवाल आपका बहुत सटीक और अच्छा सवाल है, लेकिन कई सवाल उसमें मिला हुआ है, इसलिए हो सकता है कि उत्तर देने में लंबा हो तब आप समझिएगा। पहला ये जानिए बदलैन क्या होता है। अगर भूमि से संबंधित अगर है, प्रॉपर्टी राइट्स के संदर्भ में अगर देखें या प्रॉपर्टी के संदर्भ में देखें, इमूवेबल प्रॉपर्टी यानी कि अचल संपत्ति, तो अचल संपत्ति में बदलैन भी एक प्रक्रिया है संपत्ति को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के यहाँ हस्तांतरित करने का, यानी कि ट्रांसफर का। There are several modes of transfer. संपत्ति को हस्तांतरित करने का बहुत सा तरीका है, जैसे बिक्री है, गिफ्ट है जिसको बख्शिश कहते हैं या दान देना कहते हैं, उसमें एक एक्सचेंज भी है। एक्सचेंज किसको कहते हैं कि हम जमीन के बदले जमीन देंगे। राम के पास एक बीघा जमीन है, उसको सुटेबल है श्याम का जमीन और श्याम को सुटेबल है राम का जमीन। किसी कारणवश दोनों व्यक्ति अगर ये चाहता है कि हम आपस में बदलाइन कर लें तो बदलाइन कर सकता है। तो बदलाइन करने का तरीका मौखिक भी होता था पहले, सादा कागज पर भी लोग लिख देते थे, आज भी लिख देते हैं, या सिंपल स्टाम्प पर लिख देते हैं, या रजिस्टर्ड डीड के जरिए करते हैं बदलाइन। तो ये कई तरीका बदलाइन का प्रचलित है, लेकिन अब आपको ये जानना है कि कौन सा बदलाइन का तरीका जो है वो सही है और कानूनी मान्यता किसकी है।
कानूनी मान्यता जानने के लिए सबसे पहले ये जानिए कि जब संपत्ति का हस्तांतरण होता है तो उसका अलग एक कानून है जिसको बोलते हैं निबंधन अधिनियम, भारतीय निबंधन अधिनियम, इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट। जब प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र होता है तो प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र के लिए एक अलग एक्ट है, ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट। लेकिन जब वो ट्रांसफ़र का जो दस्तावेज बनता है, यानी कि एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को कोई ज़मीन दिया तो उसका जो दस्तावेज या कागज़ तैयार होगा या डीड या वसीका जो भी कहिए वो तैयार होगा, तो उसका निबंधन कराने के लिए कानून बनाया गया है इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट। तो जिस कानून के तहत निबंधन कराना जरूरी है वही कानून है इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट, भारतीय निबंधन अधिनियम। इसकी धारा सत्रह में ये लिखा हुआ है कि ऐसा हस्तांतरण हो अचल संपत्ति का जिसका कीमत सौ रुपया या सौ रुपया से ऊपर का हो, यानी कि कोई व्यक्ति अपना स्वत हक हकीयत कब्जा किसी दूसरे व्यक्ति को देता हो या समाप्त करता हो, वैसा जो भी दस्तावेज कागज बनेगा, नाम चाहे उसका जो भी दिया जाए, उस सब का रजिस्ट्रेशन जरूरी है। अगर उसका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो उससे प्रॉपर्टी का हस्तांतरण नहीं माना जाएगा, संपत्ति का हस्तांतरण सही वैध नहीं होगा, वैलिड नहीं होगा, ट्रांसफर वैलिड नहीं होगा। यानी कि अगर राम ने श्याम को अपना जमीन दिया तो माना जाएगा कि श्याम के पास पहुंचा ही नहीं, वो राम का ही माना जाएगा आगे विवाद होने पर। तो इसलिए इसमें दो बात का ख्याल रखना है, अगर एक्सचेंज होता है तो एक्सचेंज वाला संपत्ति का कितना वैल्यू है, अगर उसका वैल्यू सौ रुपया या सौ रुपया से ज़्यादा का है तो बिना रजिस्टर्ड डीड के वो इनवैलिड है, उसका कोई भी लाभ किसी पक्ष को नहीं मिलेगा, वो कानून के अंदर उसकी कोई मान्यता नहीं है। अब रही बात कि अगर विवाद हुआ, पहले बदलाइन हुआ और कोई विवाद हुआ और विवाद मुकदमा चला, कोर्ट में चला, तो कोर्ट में बदलाइन साबित करने का क्या तरीका है, आपका पूछने का मतलब ये है। तो दो तरीका है, कोर्ट में कोई भी चीज़ साबित करते हैं तो उसका दो प्रकार का प्रमाण देते हैं। एक हो गया डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, जो कागजी सबूत जिसको बोलते हैं, है ना, और दस्तावेजी साक्ष्य जिसको बोलते हैं, या मौखिक साक्ष्य, ओरल गवाही। चार आदमी गवाही में देगा कि हाँ हमने बदलाइन के समय हम वहाँ पर मौजूद थे, राम ने अपना फलाना ज़मीन फलाने को दिया, श्याम ने अपना ज़मीन राम को दिया, हमारे सामने बातचीत हुई थी, हमने ज़मीन देखा है या बातचीत होते देखा है। इस तरह का प्रमाण गवाही से दिया जा सकता है और साबित किया जा सकता है। लेकिन अगर ओरल एक्सचेंज है तो उससे टाइटल का जहाँ सवाल होगा तो टाइटल पास किया कि नहीं किया तो सीधा उसका जवाब है कि टाइटल नहीं पास करेगा। फिर भी ये प्रमाणित किया जा सकता है कि ओरल एक्सचेंज हुआ किसी दूसरे कारण से। अगर टाइटल नहीं भी पास किया तो ये एक तथ्य है, ये क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है, ये एक तथ्य है। इस तथ्य को कागजी सबूत के द्वारा या मौखिक साक्ष्य के द्वारा कोर्ट में प्रमाणित किया जा सकता है। अब इस तथ्य को प्रमाणित करने के लिए खतियान का और नक्शा का कोई रोल नहीं है, लेकिन रोल हो भी सकता है। वो कब होगा? यदि मान लीजिए कि राम ने श्याम के साथ जमीन का बदलैन किया, जो जमीन राम का था वो राम के पूर्वज के नाम से खतियान था, जो श्याम का था वो श्याम के पूर्वज के नाम से खतियान था, या इन दोनों का नाम से खतियान था, या इन दोनों के नाम से रजिस्टर्ड डीड से कोई खरीदारी था, या किसी प्रकार के दस्तावेज से प्राप्त हुआ था, यानी कागज में इन लोगों का नाम था और बाद में इन लोगों ने बदलैन कर लिया। तो बदलैन करने के बाद जिसके कब्जा में बदलैन से जो जमीन गया, वहाँ अगर मान लीजिए सर्वे की कार्रवाई हुई और खतियान बन गया, तो राम का जमीन बदलैन से श्याम को आ गया और श्याम का नाम खतियान में दर्ज हो गया, लेकिन पहले खतियान में उसका नाम दर्ज नहीं था, खतियान में दूसरे व्यक्ति का दर्ज था। उसी तरह से श्याम का जमीन जब राम को बदलैन से मिला तो राम का नाम खतियान में दर्ज हो गया। तो इस बदलैन को साबित करने के लिए खतियान भी दिखाया जा सकता है। नक्शा का जहाँ तक सवाल है, ऐसे बहुत ज़्यादा उसका वैल्यू नहीं है, लेकिन अगर ये सवाल हो कि दोनों जमीन जिसका बदलैन हुआ वो दोनों समान मूल्य का था कि नहीं, किस इलाके का था, एक ही इलाके में था, एक ही जगह था या बहुत दूर पर था, दोनों का रेट अलग अलग था, तो उसको दिखाने के लिए कि मान लीजिए कि राम ने बदलैन में दो कट्ठा जमीन दिया जिसका दाम दो हज़ार था, उसके एवज में श्याम ने चार कट्ठा जमीन दिया जिसका दाम भी दो हज़ार हुआ। तो इसको दिखाने के लिए या इसको झुठलाने के लिए, दोनों बात के लिए नक्शा उसका दिया जा सकता है कि देखिए, अगर जो झुठलाना चाहेगा वो कहेगा कि तो बदलैन सही नहीं है, दो कट्ठा जमीन के बदले में चार कट्ठा जमीन दिया गया है, ये बदलैन सही नहीं है। लेकिन उसी नक्शा से दूसरा व्यक्ति साबित कर सकता है कि दो कट्ठा जमीन का वैल्यू भी चार हज़ार था और चार कट्ठा जमीन का भी वैल्यू चार हज़ार था, इसलिए दोनों का बराबर वैल्यू था। बदलैन तभी होता है जब इक्वल वैल्यू में हो, इक्वल एरिया में हो। अगर एरिया इक्वल है और वैल्यू अलग अलग हो जाता है, मान लीजिए एक आदमी दिया दो कट्ठा जमीन उसका रोड के किनारे और एक आदमी दिया जो बहुत अंदर में है, एक ज़मीन का कॉमर्शियल उपयोग हो सकता है, एक ज़मीन का रेजिडेंशियल उपयोग हो सकता है, एक ज़मीन का खेती का उपयोग हो सकता है। तो इस सब कारणों से वह जो ज़मीन है उसका वैल्यू बढ़ते घटते रहेगा, जिसका उपयोगिता जैसा है वैसा उसका कीमत रहेगा। तो बदलाइन में इस बात का भी ख्याल किया, अगर विवाद हो जाएगा, एक व्यक्ति कहता है बदलाइन हुआ सही हुआ, दूसरा व्यक्ति कहता है बदलाइन हुआ जो सही नहीं हुआ, कई कारण बता सकता है सही होने का, तो उसमें एक ये भी हो सकता है कीमत का भी विवाद हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में खतियान के अलावे नक्शा का भी महत्व हो सकता है। इसलिए आप इस पर और अगर कोई स्पेसिफिक प्रश्न, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है अपना या किन्हीं आपके अपने आदमी का, और कोई स्पेसिफिक माने विशेष रूप से एक सटीक सवाल, सीधा सवाल पूछिएगा तो अगला बार में उसका और जवाब हम देंगे। उसके बाद है प्रश्न है रोहिदास मंडल। रोहिदास मंडल ने लिखा है कि थाना नंबर क्या होता है और कितना प्रकार का थाना होता है। देखिए मंडल जी, ये बहुत लोग कंफ्यूज करते हैं। आप क्या, बहुत से वकील लोग को भी हम बताते हैं और जज लोग को भी बताते हैं, वो लोग ही कंफ्यूज करते हैं। जैसे ही बोलते हैं थाना या दस्तावेज में देखते हैं थाना नंबर, तो उसको अंग्रेजी में लिखना रहता है तो वो लोग लिख देते हैं पीएस नंबर। पीएस मतलब शॉर्ट में हुआ पुलिस स्टेशन का शॉर्ट में हुआ पीएस। वो पुलिस थाना जो आज देखते हैं आप लोग, उसी का लोग नंबर समझते हैं। ये पुलिस थाना नंबर वो अलग चीज़ है, इसका थाना नंबर है कि नहीं है ये भी कहना मुश्किल है। अब पुलिस थाना का नंबर का कोई ऐसा प्रावधान नहीं कि पुलिस थाना का नंबरिंग होगा। वो हर जिला में कितना थाना होता है इसका नोटिफिकेशन होता है, उसके लिए अलग पुलिस मैनुअल बना हुआ है और पुलिस एक्ट है जिसके तहत नोटिफिकेशन सरकार निकालती है कि इस इलाके में इतना थाना है या यहाँ पर नया थाना खोला गया, कहीं पर आउट पोस्ट रहता है उसको थाना में बदल दिया जाता है, कहीं पर एक थाना को काट के दो थाना बना दिया जाता है, वो दूसरा थाना है। जहाँ हम थाना नंबर की बात दस्तावेज या प्रॉपर्टी के संबंध में करते हैं तो ये थाना नंबर दूसरी चीज़ है जिसको पुलिस थाना से कोई मतलब नहीं। ये इसको कानून के रूप में माना जाता है रेवेन्यू थाना नंबर। एक जो विलेज होता है जहाँ पर कृषक लोग रहते हैं, वहाँ खेती की ज़मीन है, तो उससे जो सरकार लगान लेती है उस सरकार का एकमात्र आमदनी का जरिया वही है रेवेन्यू, जिसको लैंड रेवेन्यू भी कहते हैं या लगान भी कहते हैं या लोग कर भी बोलते हैं। तो कर नहीं बोलना चाहिए, कर टैक्स को कहते हैं, कर दूसरा चीज़ है, लेकिन लगान ही प्रॉपर उसका है। और या लैंड रेंट कह सकते हैं या लैंड रेवेन्यू कह सकते हैं।
एक गाँव है, मान लीजिए उस गाँव में सौ बीघा ज़मीन है तो उस सौ बीघा ज़मीन का जो लगान सरकार को आता है वही उसका इनकम है उस गाँव से। तो उस गाँव का पूरा एरिया को पहचान करके एक नंबर अलाउट किया गया है, जिसको रेवेन्यू थाना नंबर है, वो रेवेन्यू कलेक्शन के लिए बनाया गया है। और कई थाना नंबर को मिला करके, जैसे कई गाँव मिला के पंचायत होता है, उसी तरह से कई पंचायत मिला करके एक परगना बनाया जाता था। तो वह परगना आजकल नहीं चलता है, पहले चलता था। तो ये रेवेन्यू थाना नंबर हुआ मतलब इसी गाँव का नंबर है ये। वो रेवेन्यू कलेक्शन के पर्पज से उसको थाना नंबर अंग्रेज लोगों ने अलाउट किया था। जब सर्वे की कार्रवाई किया था, शुरू में कैडेस्ट्रल सर्वे चला था, उसी समय से ही थाना नंबर चला रहा। उस समय जो थाना नंबर अलाउट हो गया, वही थाना नंबर आज भी आ रहा है। वो थाना नंबर चेंज होने का भी प्रश्न नहीं होता। अगर कोई ऐसी जगह है जहाँ पर पहले कोई बस्ती नहीं थी, कोई गाँव नहीं था, वहाँ पर अब नया गाँव अगर बस गया है, वहाँ खेती का कार्य होता है और सरकार उससे लगान लेती है वहाँ के बासिंदे से, रैयत से, तब उसको फिर से एक नया रेवेन्यू थाना नंबर उसको सर्वे करके उसको नंबर अलाउट किया जा सकता है। एक थाना तो ये हो गया, ये रेवेन्यू थाना हो गया। दूसरा थाना हो गया पुलिस थाना हो गया। इसके अलावे अलग अलग कानून में थाना होता है, जैसे सीबीआई का केस अगर जहाँ होता है तो सीबीआई के लिए एक अलग थाना होता है, हरिजन लोग के लिए एक हरिजन थाना होता है जहाँ हरिजन लोग का केस, तो वो पुलिस थाना ही है। हरिजन के लिए जो होगा हरिजन थाना, S C S T act वाले जो होते हैं शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए, उसके लिए जो बनता है, उसके प्रति कोई अपराध करता है तो उससे संबंधित केस जो होगा वो उसी थाना में होगा जो हरिजन थाना कहलाता है। उसी तरह से महिला थाना होता है जहाँ महिला के साथ अपराध हुआ, अब महिला के संबंध में अगर कोई है विवाद है तो वो थाना, वो पुलिस थाना भी है, लेकिन वहाँ महिला अधिकारी होते हैं और महिलाओं का केस लिया जाता है, उसको महिला थाना बोलते हैं। इसलिए अगर आप गिनती चाहते हैं तो आप समझ सकते हैं। सीबीआई का जब केस होता है तो सीबीआई का एक अलग थाना होता है। उसी तरह से प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में भी अलग अलग थाना होता है, जहाँ पर घूस घास वाला केस होता है उसका अलग थाना होता है। इसके बाद एक कानून है, पहले यहाँ पर अफीम की खेती होती थी अंग्रेज के ज़माना में, तो ओपीएम एक्ट और रूल्स बना हुआ है, उसके लिए अलग से थाना रहता था, उसका रेवेन्यू कलेक्शन होता था, उसमें थानेदार और जिलेदार का पद होता था। एक थाना बना रहता था उसका अलग, वहाँ कितना गांव है जहाँ रेवेन्यू का कलेक्शन होता है, वहाँ से फिर जिला में जाता था और जिला का जो हेड रहता था वो जिलादार कहलाता था, तो उसका थाना नंबर अलग है। तो आज के तारीख में अगर गिनती के लिए कहिए तो इतने प्रकार का थाना आपको मिलेगा, इसके अलावा और कोई थाना नहीं मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, संतोष कुमार जी का। संतोष कुमार जी भी उसी प्रकार का प्रश्न करते हैं मौखिक बदलैन के बारे में कि मौखिक बदलैन से टाइटल होगा कि नहीं होगा। तो आधा उत्तर संतोष जी आप अंकित आनंद के प्रश्न के उत्तर में सुन लिए, समझ गए। अब आधा आपको और बता देते हैं। अगर अकॉर्डिंग टू लॉ, कानून के हिसाब से बदलैन सही है, जैसा कि हम आपको बताएं अभी, उसके हिसाब से बदलैन सही, तो बदलैन के डॉक्यूमेंट से टाइटल हो जाएगा। यानी कि अगर राम ने अपना जमीन श्याम को दिया तो उस पर श्याम का टाइटल हो जाएगा, और श्याम ने अपना जमीन राम को दिया तो उस पर राम का टाइटल हो जाएगा। इसलिए ये वैलिड डॉक्यूमेंट कानून में माना जाता है। ये डॉक्यूमेंट टाइटल का भी प्रूफ है। अगर बाद में किसी व्यक्ति को दूसरे से विवाद हो गया तो उसी बदलैन के डॉक्यूमेंट पर वो अपना दावा कोर्ट में पेश करेगा और जीत जाएगा कि देखिए कि पहले अमुक व्यक्ति का था, बाद में हम अमुक तारीख को बदलैन किए, उस बदलैन से हमको मिला, अब हमारा इस पर हकीयत और कब्जा है, हमारा टाइटल है, तो कोर्ट उसकी मान्यता देगी अगर प्रमाणित हो गया तो। इसलिए ये कह सकते हैं बदलैन exchange is also a document of title. हक हकीकत का ये भी एक दस्तावेज माना जाता है। इसके बाद आशुतोष कुमार जी का प्रश्न है। आशुतोष कुमार जी कहाँ से लिखते हैं और ये क्या करते हैं, ये उन्होंने नहीं लिखा है, लेकिन इनका प्रश्न है, बड़ा इम्पोर्टेंट प्रश्न है। वह शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब से संबंधित, यानी आदिवासी और हरिजन, इनका जमीन का खरीदने का बेचने का क्या प्रावधान है, इनका प्रश्न ही है। और कोई इसमें डीएम से परमिशन लेना पड़ता है, ये इनका परमि है प्रश्न पूछा इन्होंने। ऐसा लगता है कि इनको किसी ने बताया है या कहीं सुना होगा या पढ़ा होगा, इनको शंका जाहिर हुआ होगा कि परमिशन क्यों लिया जाएगा, इसलिए कानून जानना चाहते हैं। देखिए आशुतोष जी, आप अगर मेरा बीटी एक्ट का लेक्चर सुने होंगे तो आपको इस प्रश्न का उत्तर वहाँ मिल जाता। अभी भी आपको हम कहते हैं कि बीटी एक्ट का लेक्चर मेरा खोल करके यूट्यूब पर जाइए और प्ले लिस्ट में जाइए, आप बीटी एक्ट का लेक्चर खोजिए। बीटी एक्ट का लेक्चर में एक चैप्टर है प्रोटेक्टेड टेनेंट। प्रोटेक्टेड टेनेंट के कैटेगरी में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब, इसको सरकार ने कानूनी सुरक्षा प्रदान किया।
वो सुरक्षा ये है कि कोई भी व्यक्ति शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब का ज़मीन नहीं खरीद सकता है। अगर खरीदेगा तो उसकी कोई कानूनी मान्यता नहीं है और उसके डीड को कलेक्टर कैंसिल भी कर सकता है, ये भी प्रावधान है। हाँ, अगर मान लीजिए शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब को ज़रूरत है तो इसको ऐसी आवश्यकता है कि ज़मीन बेचे बगैर उसका कोई काम नहीं होगा, जैसा कि ज़्यादातर लोग ज़मीन ज़रूरत पड़ने पर बेचते हैं, शादी हो या घर में श्राद्ध हो या और कोई ऐसा बड़ा दुरूह कार्य हो जो उसके पास पैसा का प्रबंध नहीं, तभी लोग ज़मीन बेचते हैं। तो अगर मानिए कोई ऐसा शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब का व्यक्ति है, हरिजन आदिवासी है, उसको ज़मीन बेचना नितांत आवश्यकता है, तो वो खुद डीएम के यहाँ आवेदन देगा, परमिशन लेगा, वो अपना कारण बताएगा तो डीएम उसको परमिशन दे सकता है। खरीदने वाला व्यक्ति भी परमिशन मांग सकता है, बेचने वाला भी मांग सकता है। इसलिए प्रोटेक्टेड टेनेंट का जो कानून है बीटी एक्ट में है, उसी के हिसाब से आदिवासी और हरिजन अपना ज़मीन का खरीद बिक्री नहीं कर सकता है। अगर ज़रूरत हो तो डीएम से परमिशन लेना पड़ेगा। परमिशन के बगैर अगर खरीदा है तो डीएम को दस्तावेज को कैंसिल करने का अधिकार है और कानूनी मान्यता नहीं होगी। उसके बाद प्रश्न है जयनंदन यादव जी का। जयनंदन यादव जी कहाँ से लिखते हैं, क्या करते हैं, इन्होंने नहीं लिखा है, लेकिन आगे देखने पर पता चल रहा है कि इनका कोई खास प्रश्न नहीं है। इन्होंने गुड विशेष हमारे लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए कामना किया है, गुड विशेष दिया है। इसके लिए हम जयनंदन यादव को धन्यवाद ज्ञापित करते हैं। आपने हमारे अच्छे स्वास्थ्य की कामना की है, आप भी स्वस्थ रहें और निरंतर हमारा लेक्चर सुनते रहें, उसको फॉलो करें और इष्ट मित्रों को भी बताएं, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़ाएं, अच्छी बात है। और जहाँ जहाँ पर कोई शंका हो तो समाधान के लिए अपना कमेंट भी कमेंट बॉक्स में लिख करके भेजें, या प्रश्न पूछना हो तो प्रश्न पूछें। उसके बाद प्रश्न है सुभाष सिंह जी का। सुभाष सिंह जी कहाँ से लिखते हैं, क्या करते हैं, इन्होंने नहीं लिखा है। सुभाष सिंह जी का प्रश्न बहुत सीधा और सपाट है, लेकिन कुछ माने में इसको भेद भी कर सकते हैं। उन्होंने लिखा पर्चा का रकबा कितना होगा। अब किस कंटेक्स्ट में पूछे हैं? जनरली पर्चा जो पिछला बासगीत पर्चा पर मेरा लेक्चर है उसको आप सुन लीजिए। पर्चा पर या जो भी पर्चा होता है वो बंदोबस्ती के लिए पर्चा जो सरकार इशू करती है उसको कहीं कहीं परवाना भी बोलते हैं। तो पर्चा में कितना रकबा होगा इसका कोई लिमिट नहीं है। ये प्रश्न आपके दिमाग में कहाँ से आया? एक बीघा का भी हो सकता है, एक कट्ठा का भी हो सकता है, एक डिसमिल का हो सकता है।
मेरे ख्याल से ये प्रश्न आने का एक ही कारण है या शंका होने का एक ही कारण है कि जनरली जो बासगित पर्चा इशू होता है वो भूमिहीन लोगों को होता है या जिसको मकान नहीं है उसको होता है। तो मकान के उद्देश्य से जनरली दो डिसमिल, चार डिसमिल, दस डिसमिल, बारह डिसमिल, पंद्रह डिसमिल, ज़्यादा से ज़्यादा बीस डिसमिल तक का जनरली होता है। लेकिन कानून में उसकी कोई बाध्यता नहीं है कि इससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते हैं। वो जो बंदोबस्ती पदाधिकारी होता है, यानी कि कलेक्टर अंडर the act, जिसको कलेक्टर का पावर दिया गया उस कानून के तहत, वो डिसाइड करेगा कि हाँ इस बीस डिसमिल ज़मीन इसको चाहिए कि दस डिसमिल चाहिए। अगर कई आदमी है तो बीस डिसमिल में एक साथ कई आदमी को भी बंदोबस्त किया। लेकिन आपका जो प्रश्न है उसका सीधा जवाब यही है कि पर्चा में कोई लिमिट नहीं है किसी कानून के द्वारा कि कितना रकबा होगा। सीधा जवाब यही है। उसके बाद राहुल कुमार पटना का, इनका प्रश्न बहुत कॉम्प्लेक्स है। राहुल जी का बहुत लंबा चौड़ा प्रश्न है और इसे प्रश्न के लिए ये इनको चाहिए कि अपने स्थानीय अधिवक्ता से मिल करके डिस्कस करें और अपने अधिवक्ता के थ्रू हमसे प्रश्न करवावें या हमसे बात करवावें, या पटना के रहने वाले हैं तो आप आकर के हमसे कंसल्टेशन और डिस्कशन करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि मुकदमा वगैरह भी चल रहा है इनका। इनका कहना है राहुल कुमार जी, ये यूट्यूब पर जो प्रश्न लिखे हैं उसमें लिखे at the rate of A B Pratap Singh ninety six, लेकिन आगे लिखते हैं राहुल कुमार पटना। ये कहते हैं कि इनके दादा दो भाई थे जिनके बीच बंटवारा चला, अब बंटवारा में एक्सपार्टी डिग्री हो गया और उसके हिसाब से कब्जा भी हो गया। तो अब चाहते हैं कि वो बढ़िया से डिग्री नहीं हुआ था, इनके दादा ठीक से लड़े नहीं थे, ये नोटिस पर हाजिर नहीं हुए थे, इसलिए जो बड़े दादा थे वो एक्सपार्टी करा लिए और ज़मीन वो उसी डिग्री के हिसाब से कुछ ज़्यादा कब्जा कर लिए। ये चाहते हैं कि आधा आधा हो सकता है कि नहीं। और दूसरा इन्होंने कहा है कि अभी तक इजराई नहीं हुआ, एक्सक्यूशन नहीं हुआ है। अभी प्रश्न क्यों कॉम्प्लेक्स है, इसमें बहुत तरह का चीज़ है, फिर भी हम एक बार धीरे धीरे करके शॉर्ट में एक क्रमवार ढंग से आपको समझाने का प्रयास करते हैं। देखिए, जब दो भाई के बीच में बंटवारा हुआ तो ये तय है कि दोनों का आधा आधा हिस्सा होगा।
जितनी संपत्ति है सभी में। इसका ये मतलब नहीं है कि हर प्लॉट में आधा होगा। इसका ये मतलब ही नहीं है कि अगर एक बीघा है तो दस दस कट्ठा सबको होगा। प्लॉट वाइज होगा तो एरिया बराबर होगा, इसका मतलब नहीं। बंटवारा का जब भी बात होता है तो दो तरह, तीन तरह से देखा जाता है, उसको बोलते हैं इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन। इक्विटी में इंसाफन और कानूनन दोनों, इंसाफ के लिए और कानून के हिसाब से क्या होगा। तो होना चाहिए कि जो जमीन बट के मिले दोनों को उसकी उपयोगिता समान रूप से रहे। अगर एक ही वैल्यू का है तो समान क्षेत्रफल मिले, यानी कि दोनों का एरिया बराबर हो। लोकेशन अगर एक ही जगह है तो वहीं लोकेशन मिले, अगर कई लोकेशन है तो किसी को कोई ग्रीवांस नहीं हो। तो एरिया अगर बराबर करना है तो उसमें कोई एक तरह की ज़मीन है तो एरिया बराबर हो सकता है, लेकिन ज़मीन का कीमत अलग अलग है तो एरिया बराबर होना कोई ज़रूरी नहीं है, उसका वैल्यू के हिसाब से देखा जाएगा। अब आपका प्रश्न आता है, आपका प्रश्न आता है कि एक्सक्यूशन अभी नहीं हुआ है। सुनिए, बंटवारा का जब मुकदमा होता है तो उसका कोई एक्सक्यूशन नहीं होता। बंटवारा का मुकदमा में अगर एक्सपार्टी डिग्री हुआ है तो सबसे पहले वो फैसला देखना पड़ेगा और जो डिग्री बनी है वो देखना पड़ेगा। बंटवारा के मुकदमा में दो डिग्री बनता है। अगर वो प्रिलिमिनरी डिग्री है तो वो प्रिलिमिनरी डिग्री के आधार पर कब्जा लेने का उनको कोई अधिकार नहीं है। ऐसा हमको शक लगता है कि हो सकता है अगर आधा कब्जा कर लिए या आधा से ज़्यादा कब्जा कर लिए तो हो सकता है कि कंप्रोमाइज हुआ हो, दोनों मिल करके कंप्रोमाइज या कि समझौता पत्र के आधार पर हुए होंगे। तो समझौता पत्र के आधार पर दोनों तरह का डिग्री बनता है, प्रिलिमिनरी डिग्री और फाइनल डिग्री। और फाइनल डिग्री के आधार पर कब्जा किया जा सकता है, या अगर उसमें लिखा हुआ होगा कि दोनों पार्टी अपने अपने ज़मीन के शेड्यूल पर कब्जा में आ गए तो कब्जा ले सकता है। लेकिन आपने प्रश्न पूरा सही नहीं लिखा है, इसलिए हम कह रहे हैं कि आप अपने वकील से मिल करके पूरा डिटेल बताइए या आ करके आप डिस्कशन कीजिए। अगर केस मुकदमा चल रहा है या आगे भी चलने की नौबत आ रही है तो हमेशा यूट्यूब सुन करके आप अपना समाधान नहीं कर सकते हैं। कुछ जहाँ पर पैसा खर्च करना ज़रूरी है तो अच्छे वकील से मिल कर के राय लेकर के आगे का कार्यक्रम निर्धारित कीजिए। मेरे पास आइएगा तो यहाँ भी फीस लगेगा, आप लेकर के आइएगा, ऑनलाइन भी कंसल्टेशन कीजिएगा तो फीस लगेगा। अभी तो हम जनरल जो Lecture Series दे रहे हैं प्रश्नोत्तरी में, उसमें सभी आदमी को तो हम मदद कर रहे हैं, कानूनी राय दे रहे हैं या जवाब दे रहे हैं तो मुफ्त में दे रहे हैं, मुफ्त की सेवा सबों को उपलब्ध है। ठीक है, आप इसका लाभ उठा रहे हैं, उठाइए, लेकिन जहाँ पर ज़रूरी है हमारा जवाब सही है कि गलत है, इस पर निर्भर करता है कि आपने कितना सही ढंग से अपना प्रश्न रखा है और हम उस प्रश्न को कितना समझ सके। अगर हम सही से समझेंगे तभी सही जवाब देंगे। जवाब देने में गलती नहीं हो सकती है, प्रश्न को समझने में हमसे गलती हो सकती है क्योंकि आपने प्रश्न उस ढंग से प्रस्तुत ही नहीं किया है। इसलिए बार बार हम कहते हैं सभी श्रोताओं से मेरा अनुरोध है कि अपना प्रश्न को छोटा और सटीक और सपाट वे में लिखिए। आप क्या जानना चाहते हैं, क्या पूछना चाहते हैं, ताकि किस कानून के तहत वो आपका प्रश्न का हल निकले, ये हम बताने में सफल रहें। तो आपको मैं एक अपना अलग से अपने अनुभव के हिसाब से ये बताना चाहता हूँ, चूँकि आपने आगे प्रश्न किया है कि ज़मीन आधा आधा हो सकता है, तो सुन लीजिए। सबसे बड़ी बात, अगर पहले ये जजमेंट देखेंगे तो बताएंगे जजमेंट में अगर प्रीलिमिनरी डिग्री ही बना, एक्सपार्टी डिग्री है, प्रीलिमिनरी यानी कि प्रारंभिक डिग्री है, तो उसमें दोनों भाई का आधा आधा शेयर जरूर किया गया होगा। अब किस आधार पर वो कब्जा कर लिए, वो आधार आप दिखाइए। आप कहते हैं इजराई नहीं हुआ, इजराई की जरूरत नहीं। अगर आधा आधा का डिग्री हो गया यानी हाफ हाफ शेयर का डिग्री हो गया, तो उसका नियम है कि कोर्ट से कमिश्नर बहाल होगा। कमिश्नर सर जमीन पर जा करके नाप करके दोनों पार्टी को सुन करके वो तख्ताबंदी उसको बोलते हैं, फटबंदी कहते हैं, तख्ताबंदी कहते हैं, दाजबंदी कहते हैं, वो दाज लगाएगा और दाज लगा करके वो नक्शा बना करके दिखाएगा। वो फिर कोर्ट में आएगा। अगर कोई पार्टी उस पर ऑब्जेक्शन दिया तो उस ऑब्जेक्शन पर सुनवाई होगी, अगर कोई नहीं दिया तो बिना ऑब्जेक्शन के दोनों, या तो ऑब्जेक्शन दिया तो सुनवाई के बाद, या ऑब्जेक्शन नहीं दिया तो वो रिपोर्ट कोर्ट उसको मंजूर करेगा, एक्सेप्ट कर लेगा। एक्सेप्ट कर लेगा तो जो कमिश्नर का रिपोर्ट है वही फाइनल डिग्री बन जाएगा। अगर फाइनल डिग्री के हिसाब से पार्टी अपने आप चल जाता है अपने अपने तख्ता वाला ज़मीन पर, जो कमिश्नर ने उसके दाज में दिखाया है चार्ट बना करके शेड्यूल में, अगर वो अपने से चला जाता है तो इजराई करने की आवश्यकता नहीं। अगर कोई कमज़ोर व्यक्ति है, वो अपना ज़मीन पर नहीं गया बल्कि उसके एवज में दूसरा बरियार व्यक्ति है वही उस पर चला गया, कब्जा कर लिया, तो जो कमज़ोर व्यक्ति है वो डिग्री के आधार पर कोर्ट में इजराई फाइल करेगा कि हमको अपने तख्ता पर कब्जा दखल दिला दिया जाए, तब कोर्ट इजराई के द्वारा उसको कब्जा दखल दिला दिया जाए। अब क्वेश्चन ही होता है कि अगर आधा आधी बंटवारा हो गया लेकिन आपको ग्रीवांस है कि हर ज़मीन में आधा नहीं मिला या टोटल ज़मीन में आधा नहीं मिला, तो आप उस बंटवारा को चैलेंज भी कर सकते हैं इसी सब ग्राउंड पर कि इजराई हुआ ही नहीं, कब्जा कैसे कर लिया, फाइनल डिग्री बना ही नहीं कर लिया, कैसे कर लिया, तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। दूसरा मुकदमा बंटवारा का चाहिए तो आप ला सकते हैं।
तीसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत कम लोग जानते हैं, अगर आधा आधा का डिग्री हो गया है, आठ आना आठ आना हिस्सा, अगर पचास पचास पैसा दोनों भाई का हिस्सा है, ऐसा लिखा हुआ है कि आधा पचास पैसा हिस्सा का डिग्री मुद्दई को दिया जाता है, यानी कि प्लेंटिफ को suit is decreed in favour of plaintiff to the extent of his fifty paisa share. तो अगर वो पचास पैसा शेयर है और कमिश्नर की बहाली आज तक नहीं हुई है तो दस साल, पाँच साल, बीस साल, पचास साल भी हो गया तो कोई हद नहीं। आप खुद कोर्ट में दरखास्त दीजिए कि नया कमिश्नर बहाल कर दिया जाए इस केस में और डिग्री के हिसाब से हमारा तख्ता अलग लगवा दिया जाए, तो आपका काम उसी से हो जाएगा, अलग से टाइटल करने की जरूरत नहीं है। और कमिश्नर आपको अपने के नज़र के सामने, आपके सामने आधा आधा बांट देगा। कमिश्नर को बताइएगा कि कौन ज़मीन महंगा है, कौन ज़मीन घटिया है, कौन ज़मीन खेती का है, कौन व्यवसायिक है, कौन व्यावसायिक आवासीय है। तो हर ज़मीन में आपको आधा आधा, अगर हर प्लॉट में आधा करने लायक होगा तो कर देगा। अगर कोई ऐसा प्लॉट होगा आधा कर, मान लीजिए कोई एक डिसमिल का, दो डिसमिल का छोटा प्लॉट है, आधा करने से उसकी उपयुक्तता समाप्त हो जाती है, तो एक प्लॉट एक डिसमिल का आपको दे दिया, डेढ़ डिसमिल का उसको दे दिया, ऐसा एडजस्टमेंट हो सकता है। अगर मान लीजिए वही एडजस्टमेंट नहीं होता है तो कीमती प्लॉट किसी व्यक्ति को दिया गया तो उसके बदले में दूसरे व्यक्ति को पैसा देना पड़ता है। ये सब कमिश्नर को पावर है। तो सारा जो आपका ग्रीवांस है फिर से बंटवारा करने का वो कमिश्नर के सामने ही आपका सॉल्व हो जाए। इसलिए जो मुकदमा टाइटल चला है उसी टाइटल मुकदमा में आप कमिश्नर के बहाली का दरखास्त दीजिए, अपने वकील से मिलिए और कहिए। अगर आपके वकील साहब को नहीं मालूम है, नहीं जानते हैं कि बहुत दिन हो गया है, नहीं हो सकता है, तो वकील साहब को लेके मेरे पास आइए। अगर वो भी नहीं आ सकते हैं तो आप स्वयं आइए, सारा कागजात लेके आइए, हम यहाँ से बना करके दे देंगे और अपना कोई जूनियर लोअर कोर्ट में होगा उससे आपका काम करवा देंगे, या जूनियर वकील अपने हिसाब से जो आपके पहले से काम कर रहे हैं या कोई नया जूनियर वकील को आप रख लीजिएगा। इतना मदद हम आपको कर सकते हैं। उसके बाद ए के तिवारी का प्रश्न है, ये झारखंड से लिखते हैं और क्या करते हैं इन्होंने नहीं लिखा है, लेकिन इनका हाँ लिखे हैं कि किसान है। प्रश्न इनका है कि मुकर्ररी जमीन क्या होता है। देखिए तिवारी जी, आप अगर पहले मेरा लेक्चर सुने होंगे तो बार बार मुकर्ररी के बारे में हम बताए हैं, कई लेक्चर में बताए हैं, और खास के प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम जो चल रहा है, ये हर कार्यक्रम में कुछ न कुछ इस तरह का प्रश्न आता है। तो आप बराबर कहते हैं कि पहले का अगर दो चार प्रश्न वाला प्रश्नोत्तरी लेक्चर आप सुन लीजिए तो आपके मन में जो है शायद उसका कोई बहुत सा प्रश्न ओवरलैप करता है। जैसे कि तीन लेक्चर पहले जो प्रश्न का जवाब दिए उसका दूसरा लेक्चर में जवाब दिए, फिर आज के लेक्चर में भी जवाब दिए, फिर अगला लेक्चर में भी जवाब देंगे, तो वो प्रश्न का उत्तर ऑलरेडी अवेलेबल है। तो प्रश्न करने के पहले अगर सुन लेते हैं तो आपको भी आसानी होगा। अगर उससे क्लैरिटी नहीं होता, वो जवाब दूसरे के प्रश्न का दिया हुआ है, उसका परिप्रेक्ष्य दूसरा था, उसका कंटेक्स्ट दूसरा था, आपके कंटेक्स्ट में वो नहीं फिट बैठता है, तब आप क्लियर सवाल पूछ सकते हैं। अब रहिए कि मुकर्ररी का माने आप जानना चाहते हैं, सुन लीजिए।
मुकर्री का मतलब होता है ठीका, पट्टा, लीज। कानून में उसको अंग्रेजी में लीज बोलते हैं या किरायानामा भी कह सकते हैं। अगर आप अपना ज़मीन किसी व्यक्ति को जोतने के लिए दे दिए और कहिए कि साल में हम एक हज़ार रुपया लेंगे इस ज़मीन का, तो ये हो गया मुकर्री। वो जोतेगा, एक हज़ार रुपया आपको देगा, उसी को पट्टा भी कहते हैं, उसको ठीका भी कहते हैं, उसको बंदोबस्ती भी कहते हैं और उसको किराया भी कहते हैं। अगर मकान उकान देते हैं जनरली उसको किराया बोलते हैं, लेकिन वो भी एक तरह का पट्टा ही है, लीज है या मुकर्री ही है। वो एक दिन के लिए भी हो सकता है, एक बरस के लिए हो सकता है, सौ बरस के लिए हो सकता है और असालतन भी परमानेंट भी हो सकता है। उसको परपिचुअल लीज बोलते हैं। तो मुकर्री दो तरह का इसलिए होता है, एक मुकर्री हुआ जो ज़मीन का रैयत, जिसका रैयती राइट है, अपना ज़मीन को किसी को जोतने कोड़ने के लिए मुकर्री पर लगा सकता है। उसी तरह से ज़मींदार के पास जो राइट है, ज़मींदारी राइट, तो ज़मींदार अपने ज़मींदारी का भी मुकर्री लगा सकता है। उसको उदाहरण से ऐसे समझिए कि हम एक ज़मींदार हैं, हमको पटना जिला के दस गांव में ज़मींदारी है, उस दसों गांव से हमको एक लाख रुपया सालाना आमदनी लगान का होता है। हम उसमें से एक गांव जिसका आमदनी दस हज़ार रुपया महीना है, हमको पैसे का जरूरत हुआ तो एक दूसरे व्यक्ति को हम उस गांव के ज़मींदारी का मुकर्री करके उसको दे दिया, लीज पर दे दिया कि ठीक है, इस गांव के जितने रैयत हैं उससे दस हज़ार रुपया महीना लगान आता है, आप उनसे लगान वसूल कीजिए और उसमें से हम आपको इतना देंगे, लगान वसूल कीजिएगा, दस परसेंट, पाँच परसेंट, दो परसेंट आपको देंगे, बाकी हमको दीजिएगा। तो ये हो गया मुकर्री। तो वो ज़मींदार हो गया, मेरे जगह पर वही ज़मींदार हो गया, रैयत से वही लगान वसूल करेगा। अगर रैयत नहीं देगा तो वही उस पर केस मुकदमा करके वसूल करेगा। तो ज़मींदारी का भी मुकर्री हो सकता है, मुकर्री और ज़मीन अगर कर दिया तो मुकर्री लैंड उसको बोलेंगे। जो लैंड लीज पर दिया गया उसको मुकर्री लैंड बोलते हैं। ये समझ गए आप। उसके बाद है अमृत कुमार रांची से। अमृत कुमार रांची से इन्होंने लिखा है कि हम यूपीएस के एस्पायरेंट हैं, यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस में जाने के लिए इच्छुक हैं और उसकी तैयारी कर रहे हैं। इनका प्रश्न है, ज़मीन लेने में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कैसे पता करें कि ज़मीन सही है, इसमें कोई डिफेक्ट नहीं है, कोई गड़बड़ी नहीं है, ताकि हम ज़मीन खरीदने के बाद फंसे नहीं। पता करने का तरीका। दूसरा इन्होंने अनुरोध किया है कि छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट पर भी एक वीडियो बनाइए। ठीक है, आपका प्रश्न का जो व्हाट्सएप पर भी प्रश्न आपने किया था, अमृत कुमार जी। तो आपको शुभकामना है कि आप जल्दी से यूपीएस कंप्लीट करिए, आईएएस के रूप में हम आपको देखना चाहते हैं। मेरी पूरी शुभकामना है। आप मेरा चैनल को फॉलो करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, रेगुलर फॉलो कीजिए। शायद आपका अगर यूपीएस यूपीएससी में क्या सब्जेक्ट रखे हैं, कुछ लॉ से संबंधित या लैंड हिस्ट्री या लैंड लॉ से संबंधित होगा तो आपको बहुत मदद मिलेगा। अगर मेरा पूरा लेक्चर आप सुनिएगा तो उसमें भी आपको यूपीएस के एग्जामिनेशन में भी आपको काफ़ी मदद मिलेगा, वो भी आपके लिए अच्छा है। इसलिए आप अपने इष्ट मित्रों के बीच में भी इस चैनल का प्रचार प्रसार करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें और लोग जुटें, कमेंट करें, अपना प्रश्न पूछें और लाभ उठाएं। अब जहाँ तक सवाल है कि ज़मीन खरीदने में वो इंडिया में कहीं भी हो, बिहार हो या झारखंड हो, बेसिकली झारखंड के लॉ कुछ थोड़ा बहुत फ़र्क है, उस पर अलग से हम लेक्चर बनाएंगे तो डिटेल में बताएंगे। अभी शॉर्ट में इतना ही बताते हैं कि पूरे बंगाल जो अनडिवाइडेड बंगाल था, हिस्ट्री ऑफ लैंड लॉ, अगर आप, आप यूपीएससी के स्टूडेंट हैं, मैंने एस्पायरेंट हैं, तो आप मेरा पहला लेक्चर एक सुन लीजिए, history of land law of Bihar, वो दो घंटा चालीस मिनट का लेक्चर है, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यूपीएससी में बहुत तरह का इससे प्रश्न भी कभी-कभी आता है, उससे आपको पूरा आइडिया होगा। वो इंग्लिश में लेक्चर दिया है, बिहार के बाहर के जितने जुडिशियल ऑफिसर थे, आउट ऑफ स्टेट के या आउट ऑफ पटना के जो थे, उसमें झारखंड के भी थे, एमपी के भी थे, हरियाणा के भी थे, दिल्ली के भी थे, यूपी के भी थे, वो सब जुडिशियल ऑफिसर को बिहार के ज़मीन के बारे में उतनी जानकारी नहीं थी। तो उनके बीच में ये जब कोरोना का पीरियड था तो लैंड ऑनलाइन वो लेक्चर लिए थे, हम क्लास लिए थे वो जुडिशियल एकेडमी का, अपने इसी टेबल पर जिस पर से अभी हम आपसे बात कर रहे हैं, इसी पर बैठ करके। वो चूँकि आप जब देखिएगा मेरा वीडियो खोलिएगा तो अगर एकेडमी में दिया हुआ लेक्चर होगा तो उसका अलग लुक मिलेगा बैकग्राउंड में, और अगर हम अपने चैम्बर से बैठ करके बात करते हैं या लेक्चर देते हैं तो आपको बैकग्राउंड में सेम अलमीरा मिलेगा। वो अलमीरा ही पहचान है या मेरा जो कुर्सी है वो पहचान है। सिर्फ कुर्सी का टॉवेल भले आपको बदला हुआ मिल सकता है कभी-कभी, जनरली तुरंत नहीं बदलाता है, लेकिन एक आध सप्ताह में बदल जाता है। जैसा कि गंदगी अगर रहा तो उस हिसाब से बदल जाता है। तो आप देखेंगे कि ये जनरल लेक्चर है, ये एकेडमी का लेक्चर नहीं है। और उसके अलावे एवोल्यूशन ऑफ ज़मींदारी पर भी हमने जो लेक्चर दिया वो आपके लिए बहुत काम का है, उसको भी सुनिएगा। और बीटी एक्ट का लेक्चर सुनिएगा, वो आपके लिए बहुत काम का है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अनडिवाइडेड बंगाल। आज के तारीख में बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा सब एक ही था बंगाल। बंगाल प्रेसिडेंसी के अंतर्गत रूल होता था अंग्रेज़ लोगों तो इस पूरे एरिया में हम लैंड लॉ वाला में बता चुके हैं कि तीन तरह का सिस्टम लागू किया गया था। इस बंगाल के एरिया में जमींदारी सिस्टम लागू किया था। वही जमींदारी सिस्टम आज भी वही चला आ रहा है, लेकिन उसका रूप बदल गया। जमींदार के जगह पर सरकार आ गई। तो जमींदार के जगह पर बिहार सरकार आई। अब बिहार सरकार से जब झारखंड सरकार हो गया, बंटवारा हो गया तो बेसिक चीज़ तो वही रहा, लेकिन झारखंड में आदिवासियों के लिए और संथाल परगना में संथालों के लिए अंग्रेज़ सरकार ने कुछ अलग कानून बनाया था। उसी कानून को बोलते हैं छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट। उस पर हम विस्तृत चर्चा करेंगे, लेकिन हर जगह का टेनेंसी राइट जो क्रिएट हुआ, परमानेंट टेनेंसी माना गया, वो एक ही है, सबका बेसिक कंसेप्ट एक ही है। आदिवासियों के लिए कुछ विशेष सुविधा और संथालों के लिए कुछ प्रोटेक्शन दिया गया था। ये सब उस विस्तृत लेक्चर में, वो लेक्चर हो सकता है एक दिन या दो दिन में हो, कहीं लंबा वीडियो होता है तो लोग पसंद नहीं करते हैं, लेकिन अगर हमको तो बोलने का है घंटों, दो घंटा, चार घंटा हम लेक्चर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ज़्यादातर लोग हमसे अनुरोध करते हैं कि छोटा लेक्चर ही दीजिए। तो चूँकि एक एक्ट पर पूरा बताना होगा तो एक या दो या तीन पार्ट में हम कोशिश करेंगे तो हो जाएगा। आप थोड़ा देर इंतजार कीजिए, हम उस पर जल्दी ही आपको लेक्चर देंगे। अभी हमको समय नहीं मिल पा रहा है वो लंबा लेक्चर देने के लिए, क्योंकि बहुत सा पुराना कानून है, वो किताब भी अवेलेबल नहीं है। अब मेरे पास जो पुरानी किताब है वो पन्ना उलटने पर पन्ना फट जाता है। लाइब्रेरी में हम किताब कल मंगाए थे तो लाइब्रेरी का किताब का और भी हालत ख़राब है, तो हम अपना ही किताब से देखेंगे कुछ प्रावधान। चूँकि अब हम लोग का झारखंड अलग होने के बाद वहाँ का केस मुकदमा तो करने का मौका नहीं मिला, तो कुछ पुराना किया हुआ है, जो अनुभव है उसी के आधार पर हम अभी कुछ बता सकते हैं। लेकिन चूँकि यूपीएससी के आप एस्पायरेंट है तो आपको हम बहुत सही तरीके से, सटीक तरीके से लॉ की जानकारी देंगे, ताकि अगर आप अपने आगे के भविष्य में कभी ज़रूरत पड़े तो आप इस्तेमाल कर सकें। जहाँ तक प्रश्न ये है कि ज़मीन खरीदने के लिए इंक्वायरी, तो सबसे पहले ये देखिए कि जो व्यक्ति ज़मीन दे रहा है, बेच रहा है, वो व्यक्ति कैसे ज़मीन का मालिक बना, उसको टाइटल है कि नहीं। टाइटल को ओरिजिनेट करने का एविडेंस क्या है, कहाँ से टाइटल चला। जैसे बिजली आपके घर में है तो बिजली कहाँ से आती है, तो बिजली उत्पन्न होती है पावर हाउस में, जहाँ भी पावर हाउस हो, चाहे वो पतरातू हो या जहाँ भी हो, या डीवीसी हो, हाइडल वाला हो या कोल वाला हो या गैस वाला हो, ये कुछ भी हो, उससे मतलब नहीं। लेकिन पावर हाउस जिसको जनरेटर, जनरेटिंग हाउस कहते हैं, जो बिजली को जनरेट करता है, बिजली का सिस्टम है ना, एक जनरेट करता है और दूसरा उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है। जो बड़का बड़का देखते हैं टावर, वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, एक लाख तैंतीस हज़ार का ये सब जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करता है, वो ट्रांसमिशन है, वो ट्रांसमिट करता है। और ट्रांसमिशन के बाद जब जिस शहर में आ गया, मान लीजिए रांची में आ गया, तो वहाँ पर फिर छोटा छोटा ट्रांसफार्मर मिलेगा, उसका वोल्टेज को कंट्रोल करके उसको फिर उसको सप्लाई किया जाता है। तो जनरेशन, ट्रांसमिशन और सप्लाई, तीन स्टेज होता है इलेक्ट्रिक का, जनरेशन से लेकर सप्लाई तक जो आपके यहाँ पहुँचता है। उसी को हम इसलिए संदर्भ में बता रहे हैं कि जहाँ पावर हाउस से बिजली निकलती है, आपके घर तक पहुँचती है, तो कंप्लीट कनेक्शन अगर रहेगा, ट्रांसमिशन लाइन क्लियर रहेगा, कहीं कोई इंटरप्शन रहेगा तभी आपके घर में पहुँच जाएगा। अगर आपके घर में सिस्टम भी सही है, आपका कोई फॉल्ट नहीं है वायरिंग में, तो आप जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस उसको यूज कीजिएगा सब वर्क करने लगेगा। अगर कहीं इंटरप्शन हो गया तो आपके घर में इंटरप्शन हुआ तो वर्क नहीं करेगा, या ट्रांसमिशन में कहीं कुछ हो गया, ट्रांसफार्मर गड़बड़ है, या रास्ते में कहीं ब्रेकेज हो गया, किसी तरह का वायर का ब्रेकेज हो गया, तो लाइन इंटरप्ट हो जाएगा, तो आपके घर तक ना, सारा सिस्टम आपके पास है, लेकिन आपके चाहते हुए भी वो वर्केबल नहीं रहेगा। उसी तरह से जैसे पानी पहाड़ से, झरना से या पहाड़ से नदी निकलती है तो वो अपने गंतव्य तक जाती है। ऐसे कहावत भी है साइंस में, water seeks its own level, ऊंचाई से नीचाई की ओर जाती है। तो हर नदी जनरली किसी न किसी पहाड़ से या पठारी इलाके से निकलती है और अंततः जाकर के समुद्र में मिल जाती है, क्योंकि अल्टीमेट डेस्टिनेशन है। तो जैसे उसका एक उद्गम स्थान है और उसका एक गंतव्य स्थान है, उसी तरह से टाइटिल जो है कहीं ना कहीं उसका उद्गम स्थान है। वो टाइटिल कहाँ से निकला, कहाँ से ओरिजिनेट हुआ, और वो टाइटिल जिसके पास आज देखना है हमको, सपोज कर लिए कि आप राम नाम के व्यक्ति से जमीन खरीदना चाहते हैं, तभी देखना पड़ेगा कि राम जो है सबसे पहले राम किस परिवार का आदमी है और किस धर्म को मानने वाला है, क्योंकि परिवार और धर्म के हिसाब से कानून का अलग अलग एप्लीकेशन होता है, और किस इलाके का जमीन है और वहाँ पर क्या कानून है, ये भी जानना समझना है। लेकिन हर हालत में अलग धर्म का हो, अलग देश का हो, अलग स्थान का हो, उससे कोई मतलब नहीं है। पहले ये देखिए कि राम को हक हकीकत यानी कि टाइटल कहाँ मिला, तो उसके पीछे जाइए, उसको बोलते हैं कानून में एंटीसीडेंट ऑफ टाइटल या एंटीसीडेंट टाइटल। पूर्ववर्ती स्वत्व क्या है, पहले के कहाँ से ये ओरिजिनेट किया, वो किसकी जमीन थी। ये पीछे चलते चलते, जैसे कि बैक गियर में गाड़ी चलाते हैं ना, या पीछे भी आगे टहलने का जो होता है एक प्रकार का खेल होता है, इसमें पीछे की ओर घूमना पड़ता है।
पीछे की ओर, सिर आगे रख के पीछे की ओर चलना पड़ता है। तो ही टाइटल खोजने के लिए जहाँ जिस व्यक्ति के पास आप गए हैं, मान लीजिए राम के पास गए हैं ज़मीन खरीदने के लिए, तो राम के पहले कौन था और उसको कैसे मालूम हुआ, कैसे टाइटल आया, ये देखना पड़ेगा। ऐसा हो सकता है राम के पिता का रहा हो, पिता के पहले उसके दादा का रहा हो, दादा के पहले परदादा का रहा हो, तो कौन सा कागज़ से रहा हो। हो सकता है कोई डॉक्यूमेंट हो, सेल डीड हो, गिफ्ट डीड हो, कोई कोई भी डीड हो जिससे हो सकता है। हो सकता है कोई कोर्ट का केस हुआ हो, कोर्ट के फैसला से मिला हो, हो सकता है नीलाम से मिला हो, हो सकता है जमींदार से बंदोबस्ती से मिला हो, हो सकता है हुक्मनामा हुआ हो, उसका जमाबंदी हो या रिटर्न जमाबंदी में हो, हो सकता है कि उसके दादा का नाम खतियान में हो, खतियान में दादा का नाम था, उसके पिता ने किसी को बेच दिया, उसके बाद वो नीलाम हो गया, कुछ भी हो सकता है। तो ये पीछे जाते जाते, बैक गियर में जाते जाते जहाँ ओरिजिनल था वहाँ जाके रुकना है। ओरिजिनली ज़मीन किसका था, अगर कुछ नहीं मिलता है तो उसको ट्रेस आउट करने का तरीका है, वहाँ सर्वे सबसे पहले कब हुआ, उस इलाके में सर्वे कब हुआ, वो सर्वे में किसका नाम था, अब जिस व्यक्ति का सर्वे में नाम था उसके बाद नीचे किसके पास गया। अब वहाँ से ओरिजिनल व्यक्ति तक अगर आप पहुँच गए, मान लिए कि राम के परदादा का नाम सर्वे में था, तो अब परदादा से नीचे के तरफ चले आइए। अब मान लीजिए कि गैर व्यक्ति का शत्रुघ्न के नाम से मान लीजिए कि नाम था खतियान में, तो शत्रुघ्न से किसको गया, शत्रुघ्न से किसको गया, और शत्रुघ्न के बाद फिर किसको गया और कैसे गया, वो तौर तरीका पूरा खोजना होगा। अगर खोजते खोजते आपको लिंक कंटिन्यूअस मिल रहा है, जैसे कि इलेक्ट्रिक का करंट कहीं इंटरप्ट नहीं हुआ, उसी तरह से एंटीसीडेंट टाइटल जो है वो कहीं पर रुका नहीं, कोई अवरुद्ध नहीं हुआ है और वहाँ तक पहुँचता है, तो वो सही आदमी है। उसके अलावा देखना होगा कि उसका कब्जा है कि नहीं, तो कब्जा देखने के लिए उसको फिजिकल वेरिफिकेशन करना जरूरी है। बहुत से लोग रसीद देख करके समझ आते हैं, रसीद जो है कानून के अंतर्गत कब्जा का प्रमाण नहीं होता। अगर कोर्ट में हम रसीद दिखा के कहेंगे मेरा कब्जा है, तो सिर्फ रसीद के ऊपर कोर्ट हमको कब्जा नहीं मान्यता देगा। कानून में उसकी मान्यता इतना ही है, इससे ही पता चलता है कि अमुक व्यक्ति ने सरकार को लगान दिया है। अगर अभी का रसीद है सरकार का तो ठीक है, अगर पुराना जमींदार का रसीद है तो उसका भी वैल्यू है। उस जमींदारी का रसीद बल्कि ज़्यादा अच्छा माना जाता था उस ज़माने में, क्योंकि जमींदार लोग लोकल होता था, उसको जानकारी आती थी, ज़मीन जिसका रहता था उसी को रसीद करता था। आज के तारीख में गड़बड़ी भी हो रहा है, किसी का ज़मीन का कोई भी कटा लेता है, जाली फरेबी भी बना लेता है। अब बहुत तरह के कानूनी प्रक्रिया बनी है, म्यूटेशन वगैरह का सुधार हुआ है, उसके हिसाब से भी कभी कभी गड़बड़ी का केस मिलता है। तो इसलिए ये देखना होगा पहले पूर्ववर्ती हक हकीकत देखना होगा, एंटीसीडेंट टाइटल देखना होगा, वहाँ से चेन कंप्लीट है कि नहीं वो देखना होगा, उसका उसका कब्जा है कि नहीं वो देखना होगा। और इसी को प्रमाणित करने के लिए जितना भी संभव दस्तावेज है उससे मांगना होगा, देखना होगा। अगर रसीद कट रहा है तो देखिए रसीद काटने का क्या आधार है, पहले किसका कट रहा था, जमाबंदी में किसका नाम था, उसके बाद इसका नाम कैसे आया, कोई म्यूटेशन की प्रक्रिया हुई कि नहीं हुई, या इस जमीन का पहले रसीद नहीं कटता था तो लगान निर्धारण की प्रक्रिया हुई कि नहीं, किसके नाम से निर्धारण हुआ, या अगर जमींदारी जाने के पहले दूसरे आदमी का नाम था तो रिटर्न जमाबंदी में इसका नाम आया कि नहीं, अगर रिटर्न जमाबंदी में इसका या इसके पूर्वज का नाम आया तो उसके आधार पर उन्नीस सौ पचपन छप्पन में जो रजिस्टर टू बना वो रजिस्टर टू में इसका नाम है कि नहीं, ये सब कुछ चीज़ है जो देखना चाहिए। अब इसके अलावा एक और चीज़ है, अगर आप ये संतुष्ट हो जाते हैं कि चेन ऑफ टाइटल कंप्लीट है और कब्जा वेरीफाई कर लेते हैं कि कब्जा इसको है, तब ये देखना होगा कि ये ज़मीन पहले कोई बेचा है कि नहीं बेचा है, किसी ने इजारा तो नहीं कर दिया है, हो सकता है उस पर लोन ले लिया हो या प्राइवेट या बैंक का लोन ले लिया हो, ऐसा भी केस मिलता है, लोन लेने के बाद आदमी बेच के भाग जाता है। तो इसको देखने के लिए आपको रजिस्ट्री कचहरी में जा करके उसको बोलते हैं सर्च और मुआयना, सर्च एंड इंस्पेक्शन अंग्रेजी बोलते हैं, माने निरीक्षण करना, खोजना और निरीक्षण करना, दो वर्ड है, सर्च एंड इंस्पेक्शन, खोजना और मुआयना करना। इंस्पेक्शन माने देखना, प्रत्यक्ष रूप से अपना आंख से दस्तावेज को देखना। तो उसका एक फॉर्म होता है, वो फॉर्म भर करके वहाँ पर रजिस्ट्री कचहरी में जो कातिब लोग, डीड राइटर लोग जो होते हैं, स्क्राइब भी कहते हैं, वो लोग जो काम करते हैं, उनसे कहिएगा कि हमको इंडेक्स देखना है, ये ज़मीन बिका हुआ है कि नहीं, जा रहा पट्टा कुछ है कि नहीं। तो वो खाता नंबर, प्लॉट नंबर फॉर्म में भर करके दीजिएगा तो वो इंडेक्स दो तरह का रजिस्टर रहता है, दोनों रजिस्टर आपको मिल जाएगा, आप स्वयं भी देख सकते हैं। अगर पहले से कोई चार्ज क्रिएट किया हुआ हो, यानी मॉर्गेज है, लीज है, अगर रजिस्टर्ड हुआ हो या सेल डीड है या गिफ्ट डीड है, तो उसमें एंट्री मिल जाएगा आपको। तो उससे पकड़ा जाएगा कि हाँ ये ज़मीन पहले से बिका हुआ है या इजारा है या पट्टा है, वो देखना ज़रूरी है। उसके बाद अगर आप सेटिस्फाइड हो सकते हैं तब आप ज़मीन खरीद सकते हैं। ये सब थोड़ा प्रिकॉशन अगर आप लीजिएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इसके अलावा भी कुछ प्रिकॉशन लेने का ज़रूरत है। जिस आदमी से आप खरीद रहे हैं, मान लीजिए कि वो आदमी का आपको टाइटल से सहमत हो जाते हैं कि ठीक है, वो टाइटल उसका है, कब्जा भी है, तभी देखिए कि वो परिवार का जूनियर मेंबर है कि सीनियर मेंबर है। अगर हिंदू है या ज्वाइंट फैमिली प्रॉपर्टी है तो ज्वाइंट फैमिली में उसको अकेले बेचने का क्या अधिकार है और किस काम के लिए वो बेच रहा है, है कि नहीं है, वो घर का करता है कि जूनियर मेंबर है, बंटवारा हुआ है कि नहीं हुआ, ये भी देखना है। अगर चार पांच भाई है और भतीजा है, बाल बच्चा है, अगर उसका कोई नाबालिग लड़का है या लड़की है, तो वो सब का वसीका लिखाने के समय ज़िक्र करना ज़रूरी है और उसी हिसाब से उसको तय करना ज़रूरी है, जानना ज़रूरी है। तो लिखा जाएगा कि हाँ ये हमारा इजमाल खानदान का ज़मीन है, हमको बंटवारा से ही खास दाज वो हिस्सा में मिला है, तभी होगा। अगर वैसा नहीं है, अगर आपत्ति होने का चांसेज है तो जो उसके पटीदार लोग हैं उनसे वसीका पर अगर गवाही बनवा लिया जाए तो उससे कुछ हद तक विवाद से बचा जा सकता है। ये सब कुछ बातें हैं, मुख्य बातें हैं जिसको आप ध्यान देंगे और जब भी ज़मीन खरीदे तो इस सभी श्रोताओं के लिए ये इम्पोर्टेंट है। और भी लोग कभी कभी पूछते रहते हैं इसी। तो अमृत कुमार जी, आप हम समझते हैं कि आपने इसको ध्यानपूर्वक सुना होगा। अगर नहीं सुना होगा तो आप ऑनलाइन नहीं सुने होंगे तो फिर बाद में सुनिएगा। तो अगर आप उसके बाद भी कोई शंका हो आपके मन में तो आप पुनः प्रश्न कीजिएगा। और आप कुछ दिन प्रतीक्षा कीजिए तो सी एन टी एक्ट पर भी मेरा लेक्चर जल्दी आएगा। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट है आलोक कुमार जी। आलोक कुमार जी का बहुत सीधा और सटीक प्रश्न है, लेकिन ये प्रश्न बहुत पुराना है, इस पर कई बार हम जवाब दे चुके हैं। इनका कहना है बकास जमीन का म्यूटेशन क्यों नहीं होता है। देखिए, इस तरह का प्रश्न हम कैसे कह सकते हैं? म्यूटेशन करने वाला जो पदाधिकारी है उन्हें बताएगा क्यों नहीं होता है। तो क्या कारण है, क्या कारण है कानून में, ये हम बता सकते हैं और वो कारण हम कई बार बता चुके हैं। बकास जमीन किसको कहते हैं ये आप पहले समझिएगा तभी आपको समझ में आएगा। अब बकास जमीन पर दो या तीन लेक्चर है या चार लेक्चर है, तो अब वो सब लेक्चर में से कोई ना कोई लेक्चर सुनिए, आपको आंसर मिल जाएगा। बकास जमीन उसको कहते हैं जब जमींदार अपने खुद जोत कोड़ करता था। तो जमींदार खुद अपने जमीन का जोत कोड़ करता था, मालिक था, तो किसी को लगान देता नहीं था। तो जब जैसे ही कहते हैं कि जमीन बकास है यानी कि जमींदार का है और उसका कोई लगान नहीं लगता तो लगान नहीं लगता है तो कोई रसीद नहीं, जमींदारी के समय उसका कोई रसीद नहीं लगता था। जब जमींदारी का उन्मूलन हो गया, बिहार सरकार या जो सरकार आ गई, तो सरकार उसका जमींदार हो गया यानी कि मालिक हो गया, और जो मालिक था पहले यानी कि भूतपूर्व जमींदार, वो उसका रैयत माना जाएगा कानूनी प्रक्रिया के तहत। तो अब उसका लगान सरकार लेने के लिए इंटाइटल है, सरकार उसका लगान ले सकती है, लेकिन लगान लेने के पहले लगान निर्धारण की प्रक्रिया अपनाना पड़ता है। लगान निर्धारण के लिए चूंकि जमींदार को ही गरज रहता था कि हमारा जमीन बाद में सरकार नहीं ले ले, इसलिए हम खुद अपना जमीन बचाने के लिए इसको रैयती माना जाएगा कानून में, तो हम रैयत कैसे बनेंगे? जब हम लगान देंगे और सरकार लगान लेगी तभी रैयत बनेंगे। कानूनी मान्यता के हिसाब से वो रैयती माना जाएगा, वो जमींदार है जो रैयत बन गया और सरकार है जो जमींदार बन गया। तो बकास का कैरेक्टर, उसकी प्रकृति अपने आप बदल गई उन्मूलन के बाद, जो इसे कानूनी प्रक्रिया जो बनाई गई है लैंड रिफॉर्म्स एक्ट में सेक्शन फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, ये सब के प्रावधान के हिसाब से वो जमीन रैयती माना गया। तो जमींदार को अधिकार दिया गया कि आप आवेदन पत्र दीजिए। तो आवेदन पत्र देने के लिए प्रक्रिया बनाई गई लैंड रिफॉर्म्स रूल्स में। उसका फॉर्म भी और रूल भी बनाया गया। रूल पाँच छः सात रूल भी है जिसके अंतर्गत एप्लीकेशन दिया जाता है। और एक्ट भी है, पाँच छः सात एक्ट भी है, चार पाँच छः सात एक्ट में भी है और रूल में भी पाँच छः सात है। तो रूल जो एप्लीकेशन देने के लिए फॉर्म बना हुआ है, फॉर्म तीन तरह का फॉर्म होता है, के एल एम। के जो होता है जो एप्लीकेशन देगा लगान निर्धारण के लिए, उसको बोलते हैं फेयर एंड इक्विटेबल रेंट। उसकी कोई कानूनी प्रक्रिया है, रूल में बना हुआ है कि अगर नया नया शुरू शुरू उसको लगान लगाना है तो ये नहीं कि सरकार मनमाना लगा दे, तो फेयर भी होना चाहिए, इक्विटेबल भी होना चाहिए। उसको देखने के लिए सिमिलर ज़मीन का, आसपास के ज़मीन का कितना लगान लगता है, ये देखना जरूरी है। ये सब प्रक्रिया सुनवाई के बाद वो निर्धारण होता है। तो जब अब मान लीजिए एक जमींदार जमींदारी जाने के बाद अपना बकास ज़मीन के लिए, अगर जमींदार मर गया तो उसका बाल बच्चा, अगर जमींदार ने किसी रैयत को बंदोबस्त कर दिया या बेच दिया तो जो खरीदा या बंदोबस्ती लिया वो आदमी को भी अधिकार है। तो फॉर्म के में वो एप्लीकेशन देगा। जब के में एप्लीकेशन देगा तो आम जनता से उस पर ऑब्जेक्शन के लिए नोटिस जारी होता है कि किसी व्यक्ति को कोई आपत्ति हो तो आकर के आपत्ति दे। तो एल है, फॉर्म एल है, लैंड रिफॉर्म्स रूल्स में वो फॉर्म एल है, एल में नोटिस जाएगा। जब नोटिस जाएगा तो नोटिस के बाद कोई व्यक्ति आकर के आपत्ति देगा। अगर कोई व्यक्ति आपत्ति नहीं दिया तो आसानी से काम हो गया, अगर आपत्ति दिया तो आपत्ति के बाद सुनवाई होगा, दोनों पक्षों को सुना दिया जाएगा, साक्ष्य लिया जाएगा। अगर जो रेवेन्यू पदाधिकारी सुनता है वो कन्विंस हो गया, वो संतुष्ट हो गया कि नहीं इनका जो आवेदक आवेदक ने दावा किया वो सही है, इनका लगान निर्धारण होना चाहिए, तो लगान निर्धारण की प्रक्रिया अपना के लगान निर्धारित करेगा। निर्धारित करेगा तो कहाँ पर लिखेगा, तो वो जिस पर लिखेगा वो उसको बोलते हैं फॉर्म एम, और उसी फॉर्म एम को रेंट रोल भी बोलते हैं। वो बढ़िया दस्तावेज है, वैलिड दस्तावेज है। पहली बार जिसका नाम रेंट रोल में आ गया इसका माने वो पक्का रैयत है। एक तरह से वो हकीकत का डॉक्यूमेंट नहीं है, लेकिन हकीकत के बराबर है। बीटी एक्ट के प्रावधानों के हिसाब से ही उसको राइट ही राइट हो गया, माने उस व्यक्ति को टाइटल हो गया। तो जिस व्यक्ति का नाम रेंट रोल में है उसी के हिसाब से उसका रसीद कटेगा। तो अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति आज तक बकास लैंड का लगान निर्धारण नहीं कराया है तो उसका म्यूटेशन कैसे होगा? म्यूटेशन अलग प्रक्रिया है, इसके लिए आपको म्यूटेशन पर मेरा लेक्चर है उसको सुनिए। अब बहुत विस्तृत में बताएं, एक या दो लेक्चर है। म्यूटेशन का माने होता है नामांतरण, नाम का अंतरण, उर्दू में बोलते हैं दाखिल खारिज।
यानी कि एक व्यक्ति किसी का नाम पहले से अंकित है, उसको काट करके दूसरे व्यक्ति का नाम वहाँ पर जोड़ना, तो कहाँ पर अंकित है? तो वो पहले जमींदार के समय लग्गित होता था, लग्गित को जमाबंदी भी कहते थे, वही जमाबंदी बाद में रजिस्टर टू बन गया। तो आज भी जो रजिस्टर टू होता है जिसमें रैयत का नाम दर्ज होता है, तो वहाँ पर मान लीजिए पहले से किसी रैयत का नाम दर्ज रहेगा तब न उसको काट करके दाखिल खारिज होगा। तो ये बकास जमीन है, इसका कोई रैयत ने या जमींदार ने अपना कोई लगान निर्धारण कराया ही नहीं, तो उसका फॉर्म एम बना ही नहीं, फॉर्म एम बना ही नहीं तो उसका दाखिल खारिज कैसे होगा? जब फॉर्म एम बनेगा तब उसका नाम रजिस्टर टू में आएगा, फॉर्म एम बनेगा तो ऑटोमेटिकली वो पैसा देगा तो रजिस्टर टू में नाम चढ़ जाएगा, रसीद कट जाएगा, तब दाखिल खारिज होगा। जिस केस में लगान निर्धारण नहीं हुआ, यानी कि फॉर्म एम बना ही नहीं और फॉर्म एम जिसके नाम से बना उसका नाम रजिस्टर टू में चढ़ा ही नहीं, तो उस केस में म्यूटेशन का पिटीशन मेंटेनेबल नहीं है, वो सीधे खारिज हो जाएगा, उसमें आगे लड़ने से कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए अगर ऐसा केस मिले आपको तो सबसे पहले ही पता कीजिए कि बकास लैंड अभी तक जमींदार के परिवार में है कि नहीं, तो उसके परिवार में जो अभी मौजूदा वंशज हैं जिनका हक हकीकत पहुंचा है वारिस के रूप में, उनसे आप जमींदारी उन्मूलन के आधार पर लगान निर्धारण हेतु फॉर्म के में आवेदन दिलवाइए, या अगर उनसे आप खरीद चुके हैं तो आप स्वयं जाके फॉर्म के में आवेदन दीजिए, वही आपका समझिए दाखिल, तो आप ही के नाम से रेंट रोल बन जाएगा। ये आज भी प्रक्रिया हो जाएगी, इसमें कोई लिमिटेशन नहीं है। फर्क इतना ही है कि अगर आज आप दीजिएगा तो पीछे सत्तर साल का लगान आपसे वसूल किया जाएगा। जिस दिन जमींदारी उन्मूलन हुआ उस समय से लेके आज तक सभी बकाया का आपको भुगतान करना पड़ेगा, इतना ही फर्क है। म्यूटेशन में ये बात नहीं है, म्यूटेशन में आज आपका नाम चढ़ा तो आज के दिन से आपको लगान देना पड़ेगा, उसके पहले का म्यूटेशन के पहले का लगान देने का उत्तरदायित्व जो पहले जिसका नाम था उसका था, लेकिन इसमें आपका उत्तरदायित्व जमींदारी उन्मूलन के तिथि से हो जाता है, यानी कि सत्तर साल पुराना सभी आपको लगान जो भी निर्धारित होगा सब एक मुश्त जमा करना पड़ेगा, तभी आपका पहला रसीद कटेगा। अब नेक्स्ट प्रश्न है ललन कुमार जी पूर्णिया का। इन्होंने लिखा है कि सिकमी नकदी क्या है। बाद में इन्होंने लिखा है उन्नीस सौ अठहत्तर में जमीन खरीदे हैं पिताजी, फिर म्यूटेशन इनका रिजेक्ट हो गया क्योंकि इनके डीड में लिखा हुआ है सिकमी लिखा रहने के कारण उसको दूसरा लिखते हैं, जमींदार ने अपने पत्नी को दे दिया था, टाइटिल सूट चला था और इनका कब्जा जो है 1978 से है, लेकिन म्यूटेशन नहीं हो रहा है। जमींदार की पत्नी ने बेटी को दे दिया, बेटी ने किसी और आदमी को बेच दिया। ये बहुत इनका कॉम्प्लेक्स प्रश्न है। ये ललन कुमार जी, हम आपका प्रश्न तो समझ गए हैं, जवाब ही शॉर्ट में हम दे रहे हैं, लेकिन मेरे जवाब से आपका काम नहीं चलेगा। आपका जो प्रॉब्लम है ये आपको किसी न किसी वकील के शरण में जाना पड़ेगा, तभी आपको निदान होगा। अगर वहाँ से वकील से हो जाता है, वो वकील साहब जिनसे आप मिलते हैं उनसे डिस्कस कीजिए, पूरा कागज़ दिखाइए और उनसे हम वकील साहब हमसे बात कर लें। अगर आप ऐसा मैनेज करें तो हम उनके प्रश्न का उत्तर कानूनी बिंदु पर दे देंगे, उसमें आपको पैसा नहीं लेगा। लेकिन अगर आप डायरेक्ट हमसे ओपिनियन चाहते हैं, मौखिक या लिखित, तो हम आपको ओपिनियन देंगे, उसका मात्र सोलह हज़ार रुपया आपको लगेगा। वह ऑनलाइन भी आप हमको पेमेंट कर सकते हैं, हम अपना अकाउंट नंबर दे देंगे। और आपको ये सब जो केस उस चला है आपका, इसके बारे में जो भी कहते हैं डॉक्यूमेंट वगैरह है, ये सब डॉक्यूमेंट आपको पढ़ने लायक जितना भी कागज़ है सभी कागज़ हमको कोरियर से पहले भेज दीजिएगा या स्पीड पोस्ट से, हम पढ़ लेंगे तब आपका हम जवाब देंगे, ऑनलाइन जवाब देंगे, जो आपके फ़ोन पर या व्हाट्सएप पर हम आपको डायरेक्ट वीडियो कॉल करके जवाब दे देंगे, या लिख करके मांगिएगा तो हम व्हाट्सएप से आपको लिख करके अपना ओपिनियन देंगे, उसके आधार पर आपका वकील वहाँ करेंगे। अगर ये भी संभव नहीं है तो आप चूँकि पूर्णिया में दूर में रहते हैं, अगर पटना में कनेक्शन है तो अपने किसी आदमी को भेज सकते हैं या आप स्वयं आ सकते हैं, तो आपका पूरा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकल जाएगा, आपका से जितनी भी समस्या है उसका निराकरण हो जाएगा। क्योंकि इसमें दिक्कत ये है कि कई आदमी कई बार ट्रांसफ़र कर दिया है, अब म्यूटेशन आपका रिजेक्ट हो गया है। कारण क्या है कि उसमें सिकमी लिखा हुआ है, सिकमी होने से नहीं होता है, सिकमी को समझना पड़ेगा। सिकमीदार को बेचने का राइट नहीं था, सिकमीदार दो तरह का होता था, कहीं कहीं बेचने का भी राइट था, कहीं नहीं था। तो पूर्णिया में दोनों तरह का था। परमानेंट अगर सिकमी है, खतियान में क्या लिखा हुआ है उसका खतियान भी देखना पड़ेगा, आपका डीड में क्या लिखा हुआ है ये भी देखना पड़ेगा। तो सिकमीदार के आपने किससे खरीदा है, रैयत से खरीदा है कि सिकमीदार से खरीदा है, ये अलग प्रश्न होता है। सिकमीदार का मतलब होता है अंडर रैयत, रैयत के अंडर रैयत। अगर आपने रैयत से ज़मीन खरीद लिया, उस सिकमी में है भी, तो आप ही रैयत बन जाएगा, लेकिन वो सिकमीदार रहेगा। तो परमानेंट सिकमीदार है कि टेम्प्रेरी सिकमीदार है, ये सब बहुत से बात पर निर्भर करता है। तो आपके प्रश्न का सही उत्तर और आपके समस्या का निदान के लिए, जैसा मैंने कहा, आप उस सारा पेपर्स ले करके आइए या भेजिए, तभी सही सही निदान आपका हो सकता है। उसके बाद प्रश्न है संजय कुमार जी का।
बकास ज़मीन के बारे में फिर इनका भी प्रश्न है संजय कुमार जी का, ये कहाँ से लिखते हैं, क्या करते हैं, इन्होंने नहीं बताया। इसमें कहते हैं कि बकास ज़मीन अगर खरीदना है तो बेचने वाले से कौन सा डॉक्यूमेंट मांगा जाए। संजय जी, अभी अभी एक श्रोता के प्रश्न का उत्तर हमने दिया है बकास के ऊपर, और उसमें जितना बात बताएं अगर आप उसको ध्यान से सुन लीजिए, अपना उत्तर के पहले वो जरूर आप सुन लीजिए तो आपके प्रश्न का भी उत्तर हो जाएगा। बकास जमीन अगर कोई आदमी बेच रहा है तो आप ही जानने का कोशिश कीजिए, जो आदमी बेच रहा है वो जमींदार खुद है, अगर खुद नहीं है तो उसके परिवार का कोई उसका वंशज है जिसको उत्तराधिकार में प्राप्त हुआ है, या अगर वो भी नहीं है तो जमींदार ने किसी को बेच दिया था वो व्यक्ति है या उसका वंशज है, या जमींदार ने किसी को बंदोबस्त करके रसीद काट दिया तो वो रैयत है, या उसका कोई उससे खरीदने वाला व्यक्ति है या उसका कोई वंशज है। ये सब कागज आप देखिए, जो आदमी बेच रहा है वो एंटीसेंट टाइटल जो झारखंड वाले जो प्रश्न किए थे कि कौन कौन चीज़ का खोजना चाहिए खरीदने के पहले, तो आप उसी हिसाब से खोजिए कि बकास जिसका था, बकास के बाद किसके पास गया, कैसे गया, और जो आदमी बेच रहा है उसके पास कैसे आया। अगर ये चेन, जैसे कि आप चेन देखते हैं, चेन का मतलब सिक्कड़ में एक कड़ी दूसरे कड़ी से जुड़ा रहता है, कहीं से टूटा नहीं रहता, एक कड़ी भी टूट जाएगा तो सिक्कड़ बेकार हो जाएगा। तो उसी तरह से चेन ऑफ टाइटल होना चाहिए, कड़ी जुड़ना चाहिए। जो आदमी का ओरिजिनल बकास था और आज जो बेच रहा है वो बीच में कड़ी जुड़ा हुआ रहना चाहिए। तब आप उस आदमी से उसी कड़ी को देखने के लिए उससे कागजात मांगिए कि जो जमींदार थे उन्होंने क्या किया, उसको बेचा या रिटर्न जमाबंदी दिया या बंदोबस्ती किया, क्या किया, और उसके बाद अगर मर गए तो उनके वंशज ने क्या किया, अगर उन्होंने जिसको ट्रांसफ़र किया या सेटल किया उसने क्या किया, आपको कैसे आया, इस सब के आधार पर आप उसको कागज मांग करके उसके बाद उस ज़मीन को खरीद सकते हैं। खरीदने में कोई दिक्कत नहीं, अब बेचने वाले को भी कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद प्रश्न है अनिल कुमार मधुबनी से, इन्होंने प्रश्न नहीं किया है बल्कि इनका एक डिमांड है कि भूदान पर वीडियो बनाइए। भूदान पर ऑलरेडी हमारा वीडियो है, भूदान के बारे में कई लेक्चर में बताए हैं, प्रश्नोत्तरी में ही बताए हैं। आप अलग से शायद हो सकता है हेडिंग भूदान का अगर हो तो आप खोज करके देख लीजिए, तो इधर एक सप्ताह या दस दिन के अंदर जो भी प्रश्नोत्तरी का लेक्चर है मेरा सब वन बाई वन करके आप देख लीजिए, किसी न किसी में भूदान के बारे में बहुत डिटेल में मेरा बताया हुआ है। अब इतना लेक्चर देते हैं तो कौन तारीख को कौन लेक्चर में क्या बोले उतना याद रखना पॉसिबल नहीं है, लेकिन याद रहता है कि कौन टॉपिक पर हम बोले। उसके बाद प्रश्न है at the rate of Mubarak Hussain five nine nine zero, ये ईमेल आईडी दिए है मुबारक हुसैन साहब, क्या करते हैं और कहाँ से भेजे हैं ये इन्होंने नहीं लिखा है।
इनका जो प्रश्न लिखा उससे इन्होंने ये ही प्रश्न किया है कि जो विक्रेता है जिसे ज़मीन खरीदना है, रजिस्ट्री के पहले क्या देखना चाहिए। तो अभी तो हम इसके पहले दो प्रश्न के उत्तर में दे चुके हैं कि जिससे आप ज़मीन खरीदना चाहते हैं उससे उसको हक हकीकत का कागज़ देखिए, उसके पास कैसे हक हकीकत आया और कब्जा है कि नहीं ये देख लीजिए, तब उससे खरीदिए। अगर उसका वारिस है कि नहीं है ये अलग बात है। वारिस तो किसी का अगर नहीं होता है तो कानून में लिखा हुआ है कि उस सरकार का चीज़ हो जाता है। ऐसा बहुत कम ही आदमी होगा जो वारिस नहीं मिलेगा। हिंदू लॉ में वारिस दो तरह का होता है, क्लास वन ईयर और क्लास वन ईयर के बाद क्लास टू ईयर। अगर क्लास वन ईयर और क्लास टू ईयर नहीं है तो भी उसका एग्नेट कोग्नेट गोतिया वगैरह होता है, वो भी बारिश हो जाता है। कहीं ना कहीं घुमा फिरा करके उसके हक हक पहुँच जाता है। मोहम्मडन लॉ में भी अगर वारिस नहीं होता है तो रेजिडियरी बोलते हैं, जो जिसको बोलते हैं सुसुम हिस्सा पहुँच जाता है, तो वहाँ भी हो जाता है। ऐसा बहुत शायद रेयर कोई मिलेगा तो जिसका कोई नहीं है उसका ज़मीन सरकार का हो जाता है, उसको बोलते हैं एस्टेट। तो इसलिए ये कहना मुश्किल है कि वारिस नहीं है, वारिस को खोजना पड़ेगा। उसके बाद है at the rate of Shishir Rathore, इन्होंने लिखा है कि खतियान का कॉपी कहाँ से मिलेगा या किसी डॉक्यूमेंट का क्लियर नहीं पता चलता है। शिशिर राठौर जी, अगर आपका प्रश्न हम सही नहीं पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, तो फिर दोबारा प्रश्न कर सकते हैं। हमको जो समझ में आया, किसी चीज़ का आप कॉपी के बारे में पूछते हैं कि कहाँ से मिलेगा, तो जनरली अगर सर्वे से संबंधित डॉक्यूमेंट है तो उसका कॉपी, सर्वे से संबंधित डॉक्यूमेंट का कॉपी हर जिला के रिकॉर्ड रूम में रहता है, वहीं से आपको मिलेगा। अगर कोई दूसरा डॉक्यूमेंट का है तो आप क्लियर लिखिए कि कौन चीज़ का आप कॉपी लेना चाहते हैं, तब आपको सही बताएंगे। उसके बाद राजेश जी हैं अरवल से, कि क्या करते हैं नहीं लिखे हैं, लेकिन इन्होंने लिखा है कोई नीलामी खरीदारी हुआ है और दखल दहानी भी उन्नीस सौ इकसठ में हो गया है। 2005 में एक प्लॉट पर दुकान है, हाँ समझ गए। कोई ज़मीन है जो इन्होंने खरीदा था और उसके बाद दखल दहानी उन्नीस सौ इकसठ में मिला, ये खरीदारी हुआ है नीलामी से। नीलाम खरीदने के बाद कोर्ट से दखल दहानी हुआ उन्नीस सौ इकसठ में। 2005 में एक दुकान, एक प्लॉट पर एक दुकान बनाए और उस दुकान को इन्होंने किराया लगा दिया। किसको लगा दिया? जो जिससे ही खरीदे थे, जो ओरिजिनल ओनर था, उन्हीं के वारसान में से किसी को लगा दिए। और 2016-17 में उस व्यक्ति ने जो किराए में था, वो नाजायज तरीके से अपना जमाबंदी कायम करा लिया। खतियान में चूँकि उसके पूर्वज का नाम था, उसी को दिखा करके वो जालसाजी या फरेबी तरीके से कह सकते हैं, खतियान में नाम करा लिया। और अपना रसीद भी जमाबंदी में नाम दर्ज हो गया तो रसीद भी उसने कटा लिया। रसीद कटा लेने के बाद बाद में वो ज़मीन को बेच भी दिया तो बहुत शातिर निकला। अब कहते हैं कि इनके पिताजी ने, राजेश जी के पिताजी ने टाइटल सूट फ़ाइल किया उसके बिक्री वाले डीड को, सेल डीड को कैंसिल करने के लिए। अब हमसे मार्गदर्शन करते हैं। तो ये हो गया, सारी रामायण खत्म हो गई तो सीता किसकी बीवी थी, ये पूछ रहे हैं। आपको पहले न पूछना चाहिए मार्गदर्शन, अभी हम मार्गदर्शन क्या करेंगे। सबसे पहले तो आपके पास जितना कागज़ है और जो टाइटल फ़ाइल की है, टाइटल सूट का प्लेंट, वो सब का कॉपी व्हाट्सअप व्हाट्सअप पर नहीं भेजिए, पढ़ना मुश्किल हो जाता है। सब फोटो करा करके अगर आप सही मार्गदर्शन चाहते हैं तो मेरे पास ले करके आइए। अरवल बहुत ज़्यादा दूर नहीं, अरवल से रोज़ मौके लोग आते रहता है। आप एक घंटा में, डेढ़ घंटा में पहुंच जाइएगा, फिर तुरंत दो घंटा में वापस चल जाइएगा। हमसे समय लीजिए, समय लेकर के यहाँ आइए और पूरा देखेंगे। आपको सिर्फ कंसल्टेशन चार्ज मात्र सोलह हज़ार रुपया लगेगा। आपका पूरा मार्गदर्शन कर देंगे ताकि अगर आपके वकील साहब कोई गलती की है तो आगे दनादन आपका गाड़ी बढ़ाते जाएं। अगर वो गाड़ी नहीं बढ़ा सकते हैं, आपको नहीं भेज सकते हैं, आपको कागज़ नहीं मिलता है, तो वकील साहब से हमको बात करा दीजिए, उनसे हम पूछ लेंगे, तो उसके लिए पैसा नहीं लगेगा, हम उनको मार्गदर्शन दे देंगे। आपको मार्गदर्शन देंगे तो आप कितना समझिएगा और समझने के बाद कितना वकील साहब को बताइएगा, फिर आपकी बात पर वकील साहब कितना अमल करेंगे, इसमें भी डिफ़िकल्टी है। एक कान से दो कान, दो दुकान से बियाबान एक कहावत है। इसलिए आपका जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन चाहते हैं। अगर समस्या का सही निदान और सटीक निदान कम खर्चा में, समय कम समय में चाहते हैं तो आपको अच्छे वकील से ही आपको काम कराना होगा। और एक बार हम वेरीफाई कर लेंगे कि जो भी वकील आपका काम कर रहे हैं वो अगर जूनियर भी हो या अच्छे वकील भी हो, सीनियर भी हो, तो वो सही लाइन पर चल रहे हैं कि नहीं, हम आपको बता सकते हैं।
अगर उनका किया हुआ कागज़ लिखा हुआ सब हमको देखेंगे तभी ना बता सकते हैं। उसे तो जवानी जमा खर्च से आप ये मुफ्त का खाली हम प्रश्नोत्तरी में जवाब दे देंगे, इससे आपका काम नहीं चलेगा, क्योंकि आपका मुकदमा चल रहा है। वो मुकदमा आपका डिसमिस हो जाएगा तो फिर ऊपर के कोर्ट में अपील में जाना पड़ेगा, आपका सारा पैसा खर्चा बेकार हो जाएगा और आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए आप इसमें कंजूसी नहीं कीजिए, तुरंत आइए और तुरंत कागजात भेजिए। जैसा आप करेंगे उस हिसाब से आपको रिजल्ट मिलेगा। उसके अलावे प्रश्न है, ललन कुमार जी सी I S F में कहीं जॉब करते हैं, इन्होंने पूछा है रजिस्टर डी क्या होता है और सर्टिफाइड कॉपी ऑफ खतियान इनको नहीं मिल गया है। वहाँ जवाब देता है फट गया है, क्या करें। देखिए रजिस्टर डी के बारे में भी पहले हम सर्वे एंड सर्वे डॉक्यूमेंट्स के बारे में लेक्चर दिए हैं, आपको मौका मिले तो खोज करके देखिए सर्वे के ऊपर मेरा लेक्चर। जैसे कि खतियान सर्वे के समय बनता था वो रैयत के लिए, उसी तरह से जमींदार का अपना खतियान होता था, उसको रजिस्टर डी बोलते हैं। उसमें जमींदार का नाम, उसका हक हकीयत, हिस्सा, तौजी नंबर, गांव, ये सब लिखा रहता था। कितना अराजी है और कितना लगान आता है, ये सब रजिस्टर डी में लिखा जाता है। तो उसको सीधा सीधी उसका जवाब है कि रजिस्टर डी है जो भूतपूर्व जमींदार का खतियान समझिए। अब जो है आपका खतियान का नकल नहीं मिलता है, फटा हुआ है, तो उसका उपाय ये है कि अगर आपको ज़रूरत है कहीं खतियान का, तो आप खतियान के बदले वही तौजी नंबर, थाना नंबर, खाता नंबर दे करके आप तेरीज का नकल ले सकते हैं। तेरीज जो होता है उसी खतियान का अब्स्ट्रैक्ट होता है। जितना बात खतियान में लिखा रहता है उसमें सब बात नहीं रहता, कुछ कम रहता है, लेकिन खाता नंबर और रैयत का नाम जरूर रहेगा। जिस उद्देश्य से आप चाहते हैं उस उद्देश्य की आपकी पूर्ति हो जाएगी, इसलिए आप वो तेरीज का नकल ले सकते हैं। और अगर मान लीजिए वहाँ फटा हुआ है तो खतियान अंचल में भी रहता है उसकी एक कॉपी, तो आप अंचल से भी नकल ले सकते हैं, वहाँ भी पता कर सकते हैं। उसके बाद प्रश्न है दीपक कुमार मधेपुरा, इन्होंने लिखा है सब स्पेशल सर्वे के आधार पर रसीद कट गया तो वैल्यू क्या होगा, जो पहले का सर्वे है उसके हिसाब से इसका क्या वैल्यू होगा। इस पर भी सर्वे के ऊपर हमने पहले भी प्रश्न का उत्तर दिया है और सर्वे के ऊपर स्पेशल लेक्चर है, कई लेक्चर है और स्पेशल सर्वे के कई तरह का सर्वे होता है, उस सर्वे के लेक्चर में आप जा कर के फिर वहाँ देखिए खोल करके, तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। आपका प्रश्न है जो ज़्यादा कानूनी रूप में महत्वपूर्ण है, ऐसे आम आपका कोई समस्या है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। कानून ये है कि जो लेटेस्ट सर्वे होता है वो प्रीवियस सर्वे पर प्रिवेल करता है। ये स्पेशल सर्वे जो हुआ तो अभी स्पेशल सर्वे की ही मानता है। स्पेशल सर्वे में अगर खतियान बढ़ गया और फाइनली पब्लिश्ड हो गया तो यही वैल्यू रहा, पीछे का खतियान का वैल्यू नहीं रहा। जो आज जिसका नाम मान लीजिए कि पहला वाला खतियान में मोहन का नाम लिखा हुआ, आज उसमें राधा का नाम आ गया, तो राधा का नाम भी माना जाएगा, राधा ही रैयत है, ही सही है। मोहन से कैसे राधा को आया, इस सर्वे के पदाधिकारी ने अपनी जो प्रक्रिया अपनाई उस दौरान ही पाया गया, निश्चित किया गया, तभी राधा का नाम आया। इसलिए जो लेटेस्ट सर्वे होता है वही वैलिड होता है, वही बाइंडिंग होता है। यही आपके प्रश्न का उत्तर है। लास्ट सर्वे जो होता है उसी का वैल्यू है, यही समझिए। उसके बाद एक प्रश्न है at the rate of Ajay Kumar, इन्होंने लिखा है सीधे डीसीएलआर के विरुद्ध कहाँ जाए। अब कौन सा ऑर्डर है डीसीएलआर का, किस एक्ट में है, ये प्रश्न आपका भेग है। बराबर कहते हैं कि कौन सा ऑर्डर हुआ, किस धारा में हुआ, ये सब कुछ बताइए। अगर म्यूटेशन का ऑर्डर डीसीएलआर ने किया है, रिजेक्ट कर दिया है, तो डीसीएलआर के ऑर्डर का रिवीजन होता है कलेक्टर के यहाँ। अगर लैंड डिस्प्यूट एक्ट में आपको डीसीएलआर ने कोई ऑर्डर पास किया है तो वो नया पावर जो डीसीएलआर को उसमें किया है तो उसका भी अपील कलेक्टर क्या होता है, इसमें अपील होगा और म्यूटेशन में रिवीजन होगा। इसके अलावे अगर कोई अन्य प्रकार का काम किया है डीसीएलआर ने तो उसका एडमिनिस्ट्रेटिव हेड डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है। अगर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर है, तो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर को आप डीएम के यहाँ as a collector of the district आप चैलेंज कर सकते हैं। तो आज के सभी प्रश्न जितने भी यूट्यूब पर है, अब तक के जो भी आए हैं, सभी प्रश्नों का हमने वन बाई वन करके आंसर दे दिया है। फिर अगले वीडियो मिलेंगे। नमस्कार।